देखो, पिछले वीकेंड में एक मूवी आई थी जिसका नाम है Ghostbusters the frozen empire. यह एक हॉलीवुड मूवी है और मैं लिटरली बता दूं कि इसका इंग्लिश वर्जन बहुत पहले ही रिलीज हो चुका था, वन मंथ, लेकिन अब जो है इंडिया में इसे रिलीज किया गया है हिंदी डब के साथ। कई और भी लैंग्वेज में है, लेकिन हिंदी डब बहुत ही तगड़ा है। देखो, सबसे पहले कहानी के बारे में बात करने से पहले हम आपको बता दें, ghostbusters यह नाइन्टीज़ के सेंचुरी में, मतलब दशक में, इसका कार्टून मतलब कि टीवी शो भी आता था, वह उस समय में भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर थी। उसके बाद इसकी मूवी आई पाँच, ठीक है, और पांचों भाई बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचा दिया है। और यह movie already super duper hit हो चुकी है, क्योंकि इसका जितना भी बजट है उससे ज़्यादा कमाई कर चुकी है। यह इंडिया में मूवी अभी धमाल मचा दे है, मतलब कह सकते हैं कि उस दिन दो मूवी आई, एक रुसलन जो कि बहुत ही वाहियात मूवी है, मैंने देखी और उसका review भी नहीं किया, मतलब कि पूरा पैसा बर्बाद बीसी सॉरी। देखो, कहानी की ज़रा बात करते हैं। देखो, कहानी अपने समय के हिसाब से आगे बढ़ती है। कहानी है कि कुछ घोस्ट बस्टर हैं जो भी हैं, वह हमेशा सुपर नेचुरल फोर्सेस मतलब भूत प्रेत आत्मा को पकड़ने का काम करते हैं। और इसमें जो हमारे जो बर्फ की देवी है या देवता है, भाई लिटरली कहूँ ना, मूवी में सबसे बड़ा मुझे तकलीफ यह हुआ कि जो फॉरेजन कह सकते हैं कि जो बर्फ का देवता या जो भी है आइस का देवता हो, उसे दिखाने में ना फिल्म वालों ने बहुत ही कंजूसी कर दी है। लेकिन जब इसको दिखाते हैं उतना ही पावरफुल मज़ा आता है। बस मेरी शिकायत यह कि भाई इस बंदे को पहले आपने फिल्म में क्यों नहीं इंट्रोड्यूस कराया, बहुत ही पावरफुल बंदा है। लेकिन इस मूवी की खासियत भी यही है। देखो, मूवी की कहानी यही है कि अब जो है बर्फ का देवता वह लौटा है, ठीक है, और पूरी दुनिया इस बार तबाह कर देगा, पूरे पावर के साथ लौटा है। क्या जो घोस्ट बस्टर हैं, जो भी पुलिस अफसर हैं, क्या उनको ये सब चीज़ सेटिस्फाइड कर पाएंगे, क्या उनको फिर से पकड़ पाएंगे? इन सारे सवालों को जानने के लिए आपको यह मूवी देखनी पड़ेगी। आप बात करते हैं कि मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा। देखो, लिटरली मैं बताऊँ ना, इस मूवी में ना आप जब देखने जाओगे तो मैं लिटरली कह रहा हूँ कि अगर आप उस दिन रुसलन भी देख नहीं देख रहे हो, इस मूवी को देखो भाई, आपका आपको लगेगा कि मेरा पैसा सही जगह गया है। मूवी की कहानी बहुत अच्छी, मैंने पहले कहा इसकी जितनी भी फ्रेंचाइजी मूवी बन चुकी है सब सुपर डुपर हिट है भाई। हमारे एंटमैन ने इसमें एक्टिंग किया है, उनको एक्टिंग थोड़ा सा भी दिया गया है और थोड़ा सा कम भी दिया गया, मतलब कि फिल्म की कहानी बच्चों के आसपास भी इस मूवी में बेसिकली घूम रही है, लेकिन सबों ने एक्टिंग के नाम पे बहुत ही मतलब आउट ऑफ फाइव में से फाइव स्टार किया है। देखो, अगर आपके पास समय है तो इस मूवी को पूरे फैमिली के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं। बच्चे को तो बहुत ज़्यादा इस तरह की मूवी मजा है। अगर आपने कोई पार्ट नहीं देखा, इवन दो हज़ार अगर इक्कीस में थोड़ा सा भी देखा है ना, यह मूवी आपके लिए परफेक्ट है। अगर नहीं भी देखा है तो इंटरटेनमेंट के पर्पज से आप देख सकते हैं इस मूवी को। इस मूवी का जो रेटिंग है आउट ऑफ फाइव में से फोर पॉइंट फाइव स्टार देना चाहूँगा, क्योंकि मूवी रिलीज होने से पहले ही जो सुपर हिट डुपर हिट हो जाती है भाई, उसके लिए क्या मतलब कहानी तो कुछ तो अच्छी होगी। तो मिलते हैं किसी एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।